तो जैसा कि आप देख रहे हो यह बहुत ही सुन्दर सा फ्लॉरल लॉंबा है तो जैसा कि मैंने आपको पहले वाले वीडियो में दिखाया था कि आप फ्लॉरल राखी बना सकते हो यह उसी के हिसाब से सेम प्रॉसस से ही हम बनाएंगे थोड़ा बहुत डिफरेंस है लॉंब यह हमें जो मटीर्स लगने वाले हो बहुत ही सिंपल है फ्लॉर लगेंगे गोटे के फूल लगेंगे पिप्स लगेंगी कलर फुल और हमें इस सेम से मेटल की जो बोलते हो आप मेटल का फ्लॉर यह मिलाएगा यह अगर ऑप्शनल अगर यह नहीं हो तो आप इसके बिना भी कर सकते हो मैं इसको यूज करूंगे लेकिन उपर में हमें डालने के लिए सेबसे बड़े वाले मोती लगेंगे और कुछ यहां पर चोटी या नीचे के बलटकन को बनाने के लिए हमें चोटी मोतिया लगेंगी और गोल्डन बीद्स लगेंगी तो आएए शुरू करत कर देंगे हम इस तरीके से एक धागे में अौरी बना लिया है behaviors मीडियम साइज दागा ले определ ले लेले मेने तबल कर के ऐन उसमें नीचे गोल्डवी पुक के रखी है एक stopper बना के रखा है अब हमें क्या होगा है यह जो लटकन है हमें बनाने के लिए हमें बार बार धाई को तोड़ना नहीं पड़ेगा ऐसे करके मैंने चुछी दागे अल्रेडी बना लिये हैं मोती डाल के अब हम इसमें ही पोहेंगे सुई के मदद से सुई के मदद से हम सबसे पहले क्या कर लेंगे ऐसे सुई में हम लगों घागा डाल के एक नौट बनालिया है एंग उसमें से यह वाले दाई को ऐसे अले डाल देंगे और अब इसमें हमें नीचे में क्या करना है चार चोटे मोती पोने हैं वाइट वाले चार चोटे मोती डालने हैं डाल दी हैं इस तरीके से हमने अब इसमें हम उपर में ये गोल्डन वाले मोती 14 14 गोल्डन मोती पोएंगे यह आप अपने एसाप से बना सकते हो छोटा बड़ा सो मैंने यहाँ पे 14 मोती पो दिये है इसी तरीके से मैंने और भी करके रखा हुआ यहाँ पे हमें 4 लेने है एक साथ में तो मैंने यहाँ पे यह देखिए अरड़ी तीन कर रखा था तो ये इस तरीके से 4 लटकन हो जाएंगे ready 4 लटकन ready होने के बाद में आपको क्या करना है आपको same उसी सुई के धागे में इस तरीके से इसे लेना है इन चारों को एक साथ और आप इस में से बाहर निकालेंगे इस center में से इसे बाहर हो तो आप इस तरीक से गिट भान के नॉर्मली से यूज कर लेंगे बट क्यूंकि मैं इसे निकाल रही हूँ ताकि यह ऐसे आ जाए कि सो अभी आपको समझ मैंगा कि मैं क्या करने वाली हूँ जैसे हम यह चाड लेंगे हम ग्लू गन की मदद से यहाँ पे ग्लू लगा लेंगे इस जिगा पे मैं ग्लू लगा लिया मैंने अब मुझे इसे टाइटली होल्ड करके रखना है और इस एंड को इस तरीके से इसमें लगा दे रहा है सो अब देखरों यह इस तरीके से आ गया यह पूरा चार इस तरीके से इसमें चिपक गया है यह सरे से खुला खुला आ चुका है अब आपको जो करना है इस वाले को हम अभी नहीं कट करेंगे फ्लार पे हम एक साइड में इस पिप को लगा लेंगे इस तरीके से सो आप ये देखरो इस तरीके से हो गया अब इसके पीछे में हमें क्या करना है हम इसे लगाएंगे सबसे पहले धागे को जो रिबन हमें लगाना है colorful ribbon आप color अपने अपने साब सब लगा सकते हो मैंने या पर blue color लिया क्योंकि मैंने blue pips डाले है सो आपको क्या करना है इस position पे इधर पे blue लगाना है अब इधर पे इसे लगा देंगे ये इधर पे चिपक गया अब इसके बाद में हमें जो करना है ये नीचे जो है ये इसे हम इस तरीके से turn कर देंगे ताकि ये पुरा secure हो जाए और शाहतों आप cut भी कर सकते हो मैं या पे नहीं cut करेंगे डबल secure करने के लिए अब इधर पे हम blue लगा लेंगे और इसके back side में से attach कर देंगे ये आप देख रहे हैं ये इस तरीके से आ गया है इस तरीके से ये आज चुका है पूरा जब ये back side में हो जाए अच्छे से attach तो इससे आप clean look देने के लिए पीछे इस तरीके से इधर पे गोटा लगा लोगे आप देख रहे हैं ये इस तरीके से ये हो चुका है अब आपको सेम वही करना है प्रोसेस उपर में आपको मोती डालना है अब ये हो चुने के देखें आप पीछे से पुरा clean हो चुका है सामने से पुरा हो चुका है ये होने के बाद में आपको बस finishing के लिए एक उपर में एक मोती डालना है सो हम इसे डाल देंगे तो यह देख रहो यह मोती डल चुका है सो यह ready हो चुका है हमारा lumba सो जितनी जल्दी हमारी राखी बनी थी उतनी ही जल्दी हमारा lumba भी ready हो चुका है यह देख रहो आप कितना pretty लग रहा है बहुत ही अच्छा लग रहा है सो previous वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि आप राखी बना सकते हो मैं आपको दिखा देती हूँ लुक एक साथ में कितना अच्छा लग और इस वीडियो में मैंने आपको लुंबा दिखा दिया है सो आप देख रहो यह बहुत ही सुन्दर दे रहा है लुक दोनों ही पैर बहुत अच्छे लग रहे है यह सो ऐसे आप बना सकते हो घर में बहुत इसली बन जाएगा और राखी आने ही वाली है टाइम बहुत कम है तो इससे अभी फटा फट बनाईए अगर आपको मेरा ही आज का वीडियो पसंद आया हो तो do hit the like बटन अगर आप मैं चाल पे new हो तो subscribe करना मत भूलेगा thank you for watching and wait for my next video thank you